नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रेम में या फिर रिलेशनशिप में दो व्यक्ति है, पुरुष की राशि यदि मिथुन राशि है और यदि स्त्री की राशि Meen Rashi है तो उनकी जो रिलेशनशिप है, उनका जो प्रेम है वो किस तरह से आगे बढ़ सकता है। ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि दोनों स्त्री और पुरुष को बांधे हुए रखती हैं, ऐसी कौन सी बातें जिस पर अमल करना चाहिए और या फिर ऐसी कौन सी बातें जो कि टालनी चाहिए। बात अगर ब्रेकअप तक पहुंचे तो क्या करना चाहिए, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर Meen Rashi तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का इन सभी बारह राशियों की जो स्त्री और पुरुष है उनकी जो रिलेशनशिप है वो किस तरह से आगे बढ़ सकती है, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन और Meen Rashi की जो स्त्री है उसके बारे में। सबसे पहले मिथुन राशि के जो पुरुष हैं उनका जो व्यक्तित्व है उसके बारे में अगर देखा जाए, मिथुन राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में तृतीय भाव में आने वाली यह राशि है, पुरुष राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो बुध है, इस राशि का जो तत्व है वो वायु तत्व है और ये जो राशि है वो द्विस्वभाव स्वभाव की राशि है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात जो कि मिथुन राशि में देखी जा सकती है या फिर मिथुन राशि के जो पुरुष हैं उनमें देखी जा सकती है, वो होती है इनकी वाणी या फिर इनका जो कम्युनिकेशन स्किल होता है। कम्युनिकेशन स्किल या फिर वाणी पर या फिर लैंग्वेज पर इनकी जो पकड़ होती है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। कई प्रकार के लैंग्वेज इन्हें अवगत होते हैं। उसी प्रकार इनकी जो ज्ञान होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है। बचपन से ही इनको ये जो व्यक्ति होते हैं काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस होते हैं, हर एक छोटी छोटी बातों को लेकर काफ़ी ज़्यादा महत्व इनको देते हैं और नॉर्मली देखा जाए तो इनके पास प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं, तो प्रश्न को उत्तर भी लेते हैं। इस वजह से कई प्रकार के जो फील्ड होते हैं, क्षेत्र होते हैं, उससे रिलेटेड नॉलेज इनमें देखा जाता है। हालांकि जो नॉलेज होता है वो बहुत इन डेप्थ नहीं होता, लेकिन किसी व्यक्ति के साथ कम्युनिकेट करने के लिए वो काफ़ी होता है। इस वजह से इनका जो मित्र परिवार होता है वो काफ़ी ज़्यादा देखा जा सकता है। शेयरिंग करना इन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है, घूमना फिरना इन्हें ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन अकेले कभी नहीं घूमेंगे, किसी को साथ लेके घूमेंगे, तो ये बात इनमें थोड़ी सी देखी जाती है। उसी प्रकार रहन सहन के मामले में भी अगर देखा जाए तो इनका जो रहन सहन होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जाता है। ट्रेंडिंग फैशन भी या ये जो व्यक्ति है वो पसंद करते हैं, लेकिन इनकी इनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है इसमें एक बात खास होती है कि किसी एक ही विषय पर ये कभी कायम नहीं रहते, हमेशा कुछ ना कुछ तो चेंजेस आते रहते हैं। मतलब इनके विचारों में, इनकी जो एथिक्स होते हैं उसमें, या फिर इनका जो रहन सहन होता है, जीवन के प्रति इनकी जो निष्ठा दृष्टि होती है, तो इसमें हमेशा चेंजेस दिखाई दे सकते हैं। हालांकि अगर देख, देखोगे तो फैशन के मामले में, रहन सहन के मामले में, इनके विचारों के मामले में ये जो बात है वो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट है। तो उसी प्रकार जो भी ये खाते पीते हैं उसके बारे में भी इनके जो आ, इनकी जो पसंद होती है वो हमेशा बदलती रहती है।
जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं, मतलब बिल्कुल जैसे छोटे बच्चों की तरह ही इनका जो नेचर होता है वो देखा जाता है। छोटी मोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हैं, छोटी मोटी बातों को लेकर इनके जो मूड स्विंग है वो भी काफ़ी देखे जा सकते हैं। एक ही दिन में दो तीन प्रकार के मूड स्विंग इनमें देखे जा सकते हैं। लेकिन जो क्यूरियोसिटी होती है वो और ये जो इनोसेंस होता है जो कि हम छोटे बच्चों में देखते हैं वो इनमें बहुत ही अच्छे तरीके देखा जाता है। इंसानियत इनमें काफ़ी अच्छे देखी जाती है, ट्रांसपेरेंसी इनमें काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। जो बात इनके हृदय में होती है वही इनके जुबान पर देखी जा सकती है, तो आप इन पर ट्रस्ट वगैरह कर सकते हैं। लेकिन देखिए जो कंसिस्टेंसी वाली बात होती है वो इनमें थोड़ी सी कम होती है। परसिवरेंस जिसे हम कहते हैं वो जो गुण होता है वो इनमें थोड़ा सा कम देखा जाता है। मतलब एक ही विषय पर कई दिनों तक काम करना ये इन्हें ज़्यादा रास नहीं आता, जिसकी वजह से इसका जो खामियाजा है वो इन्हें इनके इनका जो करियर है उसमें भी भुगतना पड़ सकता है। हार्ड वर्किंग नहीं होते, मतलब क्यों, क्योंकि होता क्या है कि बहुत ज़्यादा फिजिकल हार्ड वर्क करते हैं तो थक जाते हैं, तो इसी वजह से बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग की जो भी काम है, फिजिकल हार्ड वर्क जिसमें इन्वॉल्व है, इस प्रकार के जो क्षेत्र है उसमें ज़्यादा नहीं होते। लेकिन बौद्धिक क्षेत्र में यह जो राशि के जो पुरुष होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ते हैं, क्योंकि इनकी जो ग्रास्पिंग होती है, आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति इनमें बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। और इनका जो कम्युनिकेशन स्किल होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है। जीवन के प्रति इनके जो मटेरियल हैप्पीनेस इनका ज़्यादा नहीं होता, या फिर बहुत ज़्यादा इनकी इच्छा शक्ति भी देखी नहीं जाती, एम्बिशियस भी नहीं होते, लेकिन हैप्पी गो लकी वाली इनकी पर्सनालिटी होती है वो नॉर्मली देखी जा सकती है। इंसान में इंसानियत देखना या फिर किसी को भी हेल्प आउट करना, ये बातें इनमें बहुत अच्छी देखी जा सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो व्यक्तित्व होता है, मतलब मिथुन राशि का जो व्यक्ति व्यक्तित्व होता है वो थोड़ा हल्का फुल्का होता है, मतलब बहुत ज़्यादा सीरियस, बहुत ज़्यादा गंभीर ये नहीं देखे जाते। हालांकि कोई भी विषय बहुत ही इजीली आपको समझा के देंगे, तो ये बहुत हेल्पिंग नेचर इनमें देखा जाता है। गॉसिपिंग नॉर्मल इनमें देखी नहीं जाती। अब हम चर्चा करेंगे Meen Rashi की जो स्त्री है उनके व्यक्तित्व के बारे में। Meen Rashi की जो स्त्री या फिर Meen Rashi के मामले में अगर देखा जाए तो कालपुरुष की कुंडली में बारहवें स्थान में आने वाली यह राशि है, स्त्री राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो गुरु है। इस राशि का जो तत्व है वो जल तत्व है और ये जो राशि है द्विस्वभाव की राशि है। कई ऐसे जो गुण है वो मिथुन राशि में और जो Meen Rashi में आपको करीबन सेम दिखाई देंगे। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात Meen Rashi की जो स्त्री है उनमें देखी जा सकती है वो होता है इनका सौंदर्य। बहुत ही अच्छा सौंदर्य होता है और बहुत ही जिसे हम छोटे बच्चों की तरह इनका भी नेचर देखा जाता है। और इनका जो जैसे मैंने कहा कि इनका जो सौंदर्य, जो ब्यूटी होती है काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। किसी भी प्रकार का फैशन इन्हें जचता है, तो ये बात इनमें खासी अच्छी देखी जा सकती। काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होते हैं, मतलब जो भी राशि है सभी राशियों में सबसे ज़्यादा इमोशनल Meen Rashi की जो स्त्री है वो देखी जा सकती है। छोटी छोटी बातें दिल को लगा लेती है, छोटी छोटी बातों को उनको रोना भी आ जाता है, लेकिन इनके जो आंसू होते हैं वो आपको दिखाई नहीं देंगे। आ, मतलब अकेले में काफ़ी ज़्यादा रो लेते हैं, खुद को, को कोसना, जो भी बातें हैं अकेले में जब भी बैठते थे इनके मन में बहुत सारे विचार आ जाते हैं जो कि कई दफ़ा नेगेटिव थोड़े होते हैं। और एक मामला इनमें काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है जो कि समझ में लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, अकेलापन का। तो लोनलीनेस इनको काफ़ी ज़्यादा फील होती है, खा अंदर ही अंदर वो खाई जाती है। तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि ये जो राशि है मतलब मीन राशि की जो स्त्री होती है, मैंने जैसे कहा कि काफ़ी ज़्यादा इमोशन देखी जाती है, हेल्पिंग नेचर इनमें बहुत अच्छा देखा जाता है और कई दफ़ा कई लोगों के कई लोगों को ये हेल्प इतनी ज़्यादा कर देते हैं कि खुद के पास अगर कुछ न बचा हो फिर भी हेल्प करती है। लेकिन ज़माने से या फिर दुनिया से इनको जो रिवर्स में मिलता है वो थोड़ा सा अलग होता है। इस वजह से वो खुद को ज़्यादा कोसती है, फिर खुद को थोड़ा सा अंडर एस्टिमेट भी करती है। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा प्रैक्टिकली भी ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि अगर आपके पास कुछ नहीं बचता बचता फिर भी आप अगर दान वान कर रहे हो या फिर हेल्पिंग कर रहे हो तो वो जो बात है आपके लिए प्रॉब्लम वाली हो सकती है। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, इनकी इनकी भी ग्रास्पिंग वगैरह काफ़ी अच्छे होते हैं, मतलब इनका जो आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति काफ़ी अच्छी देखी जाती है। स्कूल कॉलेज की जो शिक्षा होती है इनमें भी ये काफ़ी अच्छे आगे बढ़ सकती है। अब यहाँ पर भी जो मीन राशि की स्त्री है वो भी फिजिकल जो स्टैंडर्ड्स होते हैं इनकी थोड़े कम होते हैं, बहुत ज़्यादा जिसमें कष्ट वाला काम है या फिर हार्ड वर्किंग नेचर इनमें देखा नहीं जाता। लेकिन इनमें एक बात बहुत अच्छी होती है जो कि बाकी की जो राशियाँ हैं उनमें नॉर्मली देखी नहीं जाती, जो है लक। मीन राशि की जो स्त्री होती है इनका जो लक फैक्टर होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जाता है। इस वजह से जीवन में कई ऐसे जो गुण है, मतलब हार्ड वर्किंग में देखा नहीं जाता या फिर गोल ओरिएंटेशन या फिर एम्बिशन, ये सब सभी बातें थोड़ी कम होती है, फिर भी जीवन में काफ़ी अच्छे तरीके से सेटल हो जाते हैं और इनको बाकी का जो पर्यावरण मिलता है, परिस्थिति मिलती है, वो भी काफ़ी अच्छे देखे जाते हैं। तो इनका जो जीवन होता है कई बार में थोड़ा स्मूथ होता है और इनमें के जीवन में जो भी कष्ट होते हैं, जो भी स्ट्रेस टेंशन होते हैं, वो कई दफ़ा इनके खुद के ही बनाए हुए होते हैं, मानसिक होते हैं। तो इन पर, इस पर थोड़ा सा काम करना होगा। हालांकि इनमें और एक जो क्वालिटीज़ होती है वो बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है, वो होता है इंट्यूशंस। इनको इंट्यूशंस काफ़ी अच्छे आते हैं। कोई भी बात अगर देखते हैं, किसी व्यक्ति को देखते हैं तो इन इन्होंने जो भी बात अनुमान लगाते हैं वो कई दफ़ा सही आते सही होती है। तो ये जो इंट्यूशन वाला मामला है वो इनमें बहुत अच्छा देखा जाता है। सपने में कुछ दिखना और वो आगे जाके सत्य होना, तो इस प्रकार की जो बातें हैं वो कई दफ़ा मीन राशि की जो स्त्री है वो अनुभव करती है। तो इस वजह से भी देखा जाए तो ये जो बातें वैसे देखी जाए तो अच्छी होती है, लेकिन थोड़ा सा लेजीनेस इनमें देखा जाता है। करेंगे, सोचेंगे, देखेंगे, तो जो निर्णय क्षमता है वो थोड़ी सी कम देखी जा सकती है। अब यही जो बात है वो मिथुन राशि के जो पुरुष होते हैं उनमें भी कई दफ़ा ज़्यादा देखी जा सकती है। तो जैसे हमने कहा कि जो दोनों राशियां हैं वो कई मामलों में करीबन सेम है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, जैसे मैंने कहा कि जो मीन राशि की स्त्री है वो थोड़ा सा इनमें आ, जो लक फैक्टर अच्छा होता है, इनको घूमना फिरना वैसे ज़्यादा पसंद नहीं आता, लेकिन पानी का जो अट्रैक्शन होता है वो काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है। मतलब मीन राशि की स्त्री यदि किसी भी स्ट्रेस टेंशन में आ जाए तो यदि जहाँ पर पानी वगैरह है उसके इर्द गिर्द भी घूमते हैं या फिर समुद्र के इर्द गिर्द घूमते हैं तो इन्हें बहुत अच्छा लगता है। हालांकि इसका थोड़ा सा अलग भी माना, कभी कभी इनको डर भी लगता है, तो थो, थोड़े से डरे डरे या फिर सहमे सहमे भी रहते हैं। तो मीन राशि की जो स्त्री है मोटे तौर पर अगर देखा जाए काफ़ी ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होती है, काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टवर्दी होती है, दूसरे के मामले में ज़्यादा नहीं। इनको जो आ, मतलब स्त्री वर्ग के नॉर्मली जो पर्सनालिटी होती है कि इनको शेयरिंग करना वगैरह काफ़ी पसंद आता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो मीन राशि की जो स्त्री है बहुत ही सीधी सादी होती है और बहुत ही ज़्यादा भावनाशील होती है। आप इन पर ट्रस्ट कर सकते हो, ट्रांसपेरेंसी इनमें काफ़ी अच्छी देखे जा सकते हैं। जैसे हम चर्चा कर रहे थे कि यदि मिथुन राशि के पुरुष और यदि मीन राशि की स्त्री परस्पर रिलेशनशिप में होंगे तो जैसे अभी कहा कि मिथुन राशि के जो पुरुष है इनका जो सौंदर्य होता है इस पे भा जाते हैं और जो आ, आ, मीन राशि की जो स्त्री है वो इनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है मिथुन राशि का, मिथुन राशि के पुरुष होते हैं उनका, जैसे कि इनकी जो वाणी होती है, इनकी जो बोलना होता है, इनकी शेयरिंग का जो नेचर होता है, सॉफ्ट नेचर नॉर्मली जो पुरुषों में नहीं दे, देखा जाता वो मिथुन राशि के जो पुरुष होते हैं इनमें देखा जाता देखा जाता है। इसी वजह से दोनों ये जो राशियां है मिथुन राशि के पुरुष और मीन राशि की जो स्त्री है उनका जो परस्पर अट्रैक्शन होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। वो परस्पर रिलेशनशिप में आते हैं और रिलेशनशिप में आने के बाद बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। और यहाँ पर दो जो मिथुन राशि की जो बात होती है कि शेयरिंग करना, ये बात इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इनके जीवन में मतलब मीन राशि की जो स्त्री होती है इनके जीवन में थोड़ा सा लोनलीनेस फील करते हैं, लेकिन मिथुन राशि के पुरुष होते हैं वो उनका जो लोनलीनेस है वो मिटाते हैं, घूमने फिरने जाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इन दोनों में जो बातें हैं वो काफ़ी ज़्यादा सरल हो सकती है। अब यहाँ पर ऐसी कौन सी बातें हैं जिस पर थोड़ा सा ध्यान देना। देखिए जो मिथुन राशि के जो पुरुष होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा इनके जीवन के प्रति इनका जो एटीट्यूड होता है वो काफ़ी पॉजिटिव देखा जा सकता है। जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि छोटे बच्चों की तरह इनका जो पूरा जो व्यक्तित्व होता है वो हमेशा अगर कोई बुरा भी अनुभव आ, आ जाए तो भी वो पॉजिटिव रहते हैं। अब ये बात जो मीन राशि की स्त्री होती है इनमें नॉर्मली देखी नहीं जाती। मीन राशि की जो स्त्री होती है दुखों दुख जो होते हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा सहलाती है, मतलब थोड़ा सा नेगेटिव इनका अप्रोच देखा जा सकता है। अब ये जो बात है मिथुन राशि की जो पुरुष है इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और इसी वजह से कई दफ़ा इन दोनों में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। और कमिटमेंट वाली बात भी थोड़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि दोनों जो राशियां हैं वो निर्णय नहीं लेती, इनकी जो निर्णय क्षमता होती है वो थोड़ी कम होती है और इसी वजह से जब भी रिलेशनशिप में आते हैं तो कई दफ़ा कई विषयों पर ये निर्णय भी नहीं लेते और यह, यह भी वजह होती है इनके ब्रेकअप के लिए। और जो रिलेशनशिप है वो आगे जाके मैरिज होगी भी या नहीं वो, वो भी दोनों जो राशियां फिक्स नहीं कर पाती। इसी वजह से इनके कई दफ़ा ऐसा देखा जाता है इनके जो रिलेशनशिप है वो चलती तो जाता है, दोनों इन्वॉल्व भी होते हैं, कई सालों तक चलती है, लेकिन कमिटमेंट वाली जो बात है वो देखी नहीं जाता। तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो दोनों जो राशि है इनके कई जो मानसिक जो गुण होते हैं काफ़ी ज़्यादा सेम होते हैं, इसी वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस टेंशन देखी नहीं जाती। यदि भी आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम आते हैं तो फिर आपकी जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, क्योंकि जो राशियाँ सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है। हर कुंडली में चंद्रमा के अतिरिक्त बाकी ग्यारह ग्रह भी होते हैं और वो अपने अपने तरीके से कुंडली पर असर करते हैं। वो कौन से राशि नक्षत्र में या फिर योग में है या फिर कौन से नवमांश में उनकी दैनिक गति क्या है वो जानकर इसके बारे में ज़्यादा कहा जा सकता है।
तो दोस्तों, ये था प्रेम में या फिर रिलेशनशिप में मिथुन राशि के पुरुष और Meen Rashi के स्त्री अगर होंगे तो उनकी जो रिलेशनशिप है वो किस प्रकार से आगे बढ़ सकती है, इस विषय पर चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।